Assalamualaikum, अगर आप एक MDK student हैं और अगर आप ये तीन mistakes कर रहे हैं तो आपकी MDK test में अच्छी performance नहीं हो पाएगी तो आज ही अगर आप ये mistakes कर रहे हैं तो इन mistakes को अपने सुधार लीजे ताकि आपकी MDK test में performance अच्छी हो पाए तो आई ये start करते हैं सबसे पहली गलती जो mostly MDK students करते हैं वो ये होता है कि वो पढ़ाई तो अच्छे तरीके से करते हैं पर उनका revision बहुत स्यदा अच्छा नहीं होता इसकी वज़ा से जब main MDK का time आता है टेस्ट होती है तब वो वो चीजसे recall नहीं कर पाते जो उन्होंने पढ़ी भी थी फिर भी वो recall नहीं कर पाते तो ये बहुत बड़ी mistake MDK students करते हैं कि वो revision अच्छे तरीके से नहीं करते जिसकी वज़ा से उनकी टेस्ट फिर अच्छी नहीं होती तो इसलिए आपको ये गलती कभी भी नहीं करनी अगर आप एक MDK student है तो आपको अपना revision बहुत स्यादा strong रखना है जो आप चीज़े पढ़ें डेली के बेस पे उनको आप revise कीज़ें उनकी practice कीज़ें उनके आप MCQs solve कीज़ें ताके वो चीज़ें आपके zen में हमेशा रहें जो भी चीज़ आपको चाए वो रटे वाली चीज़ ने कॉं सेप्ट वाली जो भी चीज़ है Himić उनको आप डेली बैस पर दशरूर रिवाइज करें जब भी आप अपने पढ़ाई स्टार्ट कहते हैं उसे पहले जो आपने इसके साथ बहुत ज़्यादा सरुरी है अगर टाइम मेनेश्मेंट नहीं की चाहेगी तो जब टेस्ट होगा तो उस चाहिम पे आप जो गिवन टाइम होगा उसमें पूरे तरीके से जो कम्टीट अपने MCQs नहीं सॉल्फ कर पाएंगे तो यहीं गलती होती है जो मोस्टी सारे MDK student करते हैं कि वो MCQs सॉल्फ करने के टाइम पर अपनी टाइम मेनेश्मेंट नहीं रखते और नतीज़ा यह निकलता है कि जब पूरी आपको सॉल्फ करने पूरी आपको अपनी प्रेक्टिस रखनी है तो ज्यादा स्यादा पूरी अपनी प्लेनिंग रखने के जब टेस्ट होगी तो मैं कौन सा सेक्षिंट पहले सॉल्फ करूंगा कितने टाइम में ने करना है यह चीज़ आपको सेहन में रखनी है